Hello friends, welcome back to channel. Sandeep Soni आपका इस इंटरेस्टिंग वीडियो में स्वागत करता हूं। आज बात करूंगा पैशन वर्सेस Entrepreneurship का। कहने का मतलब क्या है कि कई बार हमें ऐसा लगता है फ्रेंड, क्योंकि मैंने भी Entrepreneurship किया है और कर भी रहा हूँ, अभी बिजनेस भी मैं ड्राइव कर रहा हूँ, बिजनेस भी अपनी कंपनी अपनी एजेंसी संभालता हूँ जहाँ पे हम बहुत सारी सर्विसेज देते हैं। लेकिन यहाँ जो आज मैं आज मैं कर रहा हूँ ये मेरा बहुत ही प्रॉफिटेबल बिजनेस मॉडल है जो प्रेजेंट टाइम में रन कर रहा हूँ। लेकिन इसका मतलब नहीं है कि मैंने पहले भी बिजनेस नहीं किया है, नहीं, इसके पहले मैंने बहुत मतलब लाखों रुपए मैंने नुकसान किए हैं अपने बिजनेस के अंदर। होलसेल एजेंसी में एक टाइम पे रन कर चुका हूँ और जहाँ मैंने बहुत सारा नुकसान बर्दाश्त किया हुआ है, राइट। कहने का मतलब होता है कई बार क्या होता है, तब मुझे तब बिजनेस की इतनी समझ नहीं थी, राइट। जब मैंने वो बिजनेस किया था तब बिजनेस की समझ नहीं थी, बिजनेस कैसे किया जाता है। बिजनेस अच्छा चल रहा था तब भी लॉस हो रहा था, अच्छा चलने के बावजूद भी लॉस हो रहा था, राइट, क्योंकि समझ नहीं थी चीज़ों को मैनेज कैसे किया जाता है, चीज़ों को हैंडल कैसे किया जाता है, प्लस मार्केट के चैलेंजेस के बारे में मुझे नहीं पता था। तो यहाँ पे मैं आपको सिर्फ इस वीडियो में बनाने का पर्पज़ यह है कि आप अपने पैशन को जरा सा समझो। ऐसा नहीं कि क्योंकि मार्केट हमारे माइंड का एक, हम लोगों के माइंड में ना एक ब्यूटी है, एक खास बात है हमारे माइंड की। होता क्या है कि अगर मुझे कोई चीज़ अच्छा लगने लगे ना, तो हमारा जो माइंड होता है, ब्रेन होता है, उसके रिलेटेड बहुत सारे पॉजिटिव चीज़ें जनरेट करना शुरू कर देता है। अंडरस्टैंड, बहुत सारी पॉजिटिव चीज़ें जनरेट करना शुरू कर देता है, जिसकी वजह से क्या होता है, हमको ऐसा फील आने लगता है कि नहीं ये चीज़ बहुत अच्छा है, राइट। हम किसी चीज़ को दूर से देखते हैं, दूर से देखने के बाद हमें वो चीज़ अच्छी लगी और माइंड माइंड में हमारा पॉजिटिव हो जाता है, जिसकी वजह से हमें लगता है कि यार इसको करना चाहिए। आप ऐसे ही समझ सकते हैं, जब हमें कोई फ़ोन या कोई भी चीज़ ऐसी चीज़ अच्छी लग जाती है, not only phone, कोई भी चीज़ आपको अच्छी लग जाती है, तो आप जब उसको परचेज जब तक नहीं कर लेते हैं, चाहे फ़ोन हो, कपड़ा हो या लैपटॉप हो या जो भी जिस चीज़ में भी आपका इंटरेस्ट हो, टेक्नोलॉजी या किसी और चीज़ में, तब तक आपका दिल नहीं मानता। सेम वैसा ही friend most of the time में क्या बिजनेस के साथ में होता है। बिजनेस ऐसा लगता है कि नहीं हम करेंगे हो जाएगा। यहाँ पे मैं इसलिए बात बोल रहा हूँ कि कई बार मैंने फार्मा को फेल होते देखा, फार्मा स्टार्टअप्स को बहुत ज़्यादा नुकसान उन्होंने बर्दाश्त किया, बहुत सारी कंपनी ने नुकसान बर्दाश्त किया हुआ है, राइट। करोड़ करोड़ रुपीस के नुकसान हुए बहुत सारी कंपनी। मेरे पास बहुत सारा नंबर ऑफ एग्जाम्पल्स है, क्योंकि मैं एज ए कंसल्टेंट काम करता हूँ तो मेरे पास में फेलियर वाले बहुत सारे लोग आते हैं। तो मैं यहाँ पे सिर्फ समझाना ये चाहता हूँ कि आपका जो पैशन है, उस पैशन को अगर Entrepreneurship में आप कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आपको कौन-कौन से स्टेप को यूज करना चाहिए, तब जाके आप एक डिसीजन लेना चाहिए कि नहीं मुझे इसमें अपना टाइम अपना मनी यहाँ स्पेंड करना चाहिए, उसके पहले नहीं। तो सबसे पहले मैं एक Pharma startup का एग्जांपल लेके यहाँ पे बताऊंगा। बहुत सारे लोग ऐसे होंगे, जैसे मैंने एक वीडियो बनाया था कि फाइव लाख के साथ आप चाहो तो बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो, उसको देखते हुए बहुत सारे लोगों ने अपना बिजनेस स्टार्ट किया। हाँ, बहुत सारे लोग अच्छा भी कर रहे हैं, बहुत सारे लोग उसमें इतने स्ट्रगल कर रहे हैं, स्ट्रगल भी कर रहे हैं, और बहुत सारे लोगों ने मुझे खुद बोला कि मतलब हम उसी वजह से स्टार्ट किए हैं बिजनेस, राइट।
बट उस वीडियो अगर आप देखेंगे कि पाँच लाख में आप फार्मा कंपनी रन कर सकते हैं, तो उसी वीडियो के अंदर बहुत ही स्पेसिफिक और बहुत चीज़ें क्लियर कट के मैंने बताया, क्लियर कट मैंने बताई कि चीज़ें आप करेंगे कैसे। तो आपने ये तो देख लिया बहुत सारे लोगों ने कि पाँच लाख में बिजनेस किया जा सकता है, लेकिन ये नहीं देखा, अच्छे से नहीं समझा कि मैं उसमें बता क्या रहा हूँ कि कैसे आप रन करोगे, राइट। आप पाँच लाख से बिजनेस शुरू कर रहे हो मेरा वीडियो देख के और लेके आ रहे हो रबीप्राजोल बेचने के लिए, तो क्या करोगे मार्केट के अंदर? आप प्रॉफिट ही जनरेट नहीं कर पाओगे। आप जैसे हम मान लो मैं कोई बिजनेस रन करने जा रहा हूँ, ठीक है, मैं ही एक बिजनेस, जैसे मैं ही अपनी एजेंसी रन करता हूँ, तो अगर मैं अपने एजेंसी के अंदर मैं अपनी जॉब छोड़ के अगर मैं एजेंसी के अंदर काम करना शुरू कर रहा हूँ और चीज़ों को, सर्विसेज को प्रोवाइड करना शुरू कर देता हूँ, लेकिन मेरे से कोई सर्विस लेने वाला है ही नहीं है। मैं तो बहुत अच्छा विजुअल बनाता हूँ मान लो, लेकिन मुझसे कोई बनवाने वाला नहीं है। मैं बहुत अच्छा वीडियो बनाता हूँ, लेकिन कोई बनवाने वाला ही नहीं है, मतलब कस्टमर ही मेरे पास नहीं है, राइट। जैसे फार्मा मैंने बताया स्टार्टअप आप करके लेके आए, लेकिन कस्टमर का आपके साथ रिलेशन ही नहीं है। अब आप दौड़ने में लगे हो, कस्टमर ढूंढने में लगे हुए हो, ठीक है। पाँच लाख में आपने बिजनेस शुरू किया, पाँच लाख में आप तीन चार पाँच प्रोडक्ट बना के लेके आए, जनरल जनरल की सब जगह बिकता है, चलो हम बेचते हैं ले जाके। अब आपने क्या किया, अपना जॉब छोड़ा, पाँच लाख रुपए की जगह सात लाख रुपए अपने पास में रखा, गए प्रोडक्ट बना के लेके आए। अब मार्केट में आपने काम करना शुरू किया, एक महीना, दो महीना, तीन महीना हो गया। अभी देखो क्या है, जब आपने जॉब छोड़ के खुद बिजनेस करने लग गए ना फ्रेंड, तो आपका भी खर्चा है। जैसे मैं प्रेजेंट टाइम में काम कर रहा हूँ, मैं तो कोई जॉब नहीं कर रहा हूँ, मैं अपना बिजनेस संभाल रहा हूँ। तो बिजनेस संभालते समय मुझे अपनी फैमिली भी तो है, फैमिली का भी खर्चा है, बच्चा है, उसके स्कूल है, उसके कपड़े हैं, खाना पीना है, ये भी तो खर्चा है। ये कहाँ से निकालोगे आप? उसी सेविंग में से जो पाँच लाख रुपए आपने डाल कर रखा हुआ है, राइट, वहीं से खर्चा करेंगे। या उसके लिए मान लीजिए आप आपने अलग से निकाल भी लिया तो कितने दिन चलाएंगे आप? तो वहाँ पे क्या होता था, पैशन टूट जाता है और वहाँ पे फिर हमें समझ में आती है चैलेंजेस। तो बेटर यही है कि अगर आप कोई, आपको किसी भी चीज़ के प्रति पैशन है, आप करना चाहते हैं, आपको अच्छा लगता है, तो उसके लिए पहले आप एक रिपोर्ट तैयार करें, राइट, एक डिटेल एनालिसिस आप उसके ऊपर करें। आप चाहे मेरे साथ Consultation करके चीज़ें आप पूछ सकते हैं, फार्मा से रिलेटेड कहाँ पे क्या कैसी चीज़ें होती हैं, क्या चैलेंजेज आएगा, उसको ओवरकम कैसे करेंगे। मैं अपना ये Consultation के लिए यहाँ पे नंबर दे दे रहा हूँ, मोबाइल नंबर, आप यहाँ पे पे करके फिलहाल के लिए बुक कर सकते हैं। इस साल का फीस एट हंड्रेड रुपी है। कई बार मुझे ऐसे भी बोले कि आप गलत बात कर रहे हो, आप कंपटीशन को बोल रहे हो। कुछ लोगों ने मुझे Consultation के बाद बोला, जो मैं आपको बता देता हूँ, इस वीडियो के अंदर भी क्लियर करना चाहूँगा कि आप मतलब कंपटीशन तो हर एक फील्ड के अंदर रहेगा। तो अगर जैसे मैं होलसेल वाले एजेंसी, बाद में बहुत सारे लोगों को मैंने एक वीडियो बनाया है होलसेल, उस पर एट्टी टू नाइन्टी परसेंट लोग सहमत हैं उस वीडियो से कि हाँ आपने वीडियो में बिल्कुल सही बात बोली है, लेकिन दस परसेंट लोग असहमत हैं, ठीक है। तो उसमें से जो अस्सी परसेंट सहमत है या नब्बे परसेंट लोग सहमत हैं, वो इसलिए सहमत हैं क्योंकि उन्होंने होलसेल बिजनेस किया है और जो मैंने प्रॉब्लम बताया उस प्रॉब्लम को फेस किया है। और दस परसेंट लोग वो हैं जो सहमत नहीं है, वो पैशन में है, उन्होंने बिजनेस नहीं किया है और उनके पास एक बहुत ही एक्स्ट्रा पॉजिटिव माइंड है कि नहीं ऐसा हम करेंगे तो ऐसा होगा, जबकि मैंने उसमें रियलिटी बताया हुआ कि आप ऐसा करोगे तो ऐसा जैसा सोच रहे हो वैसा नहीं होगा, राइट। तो ग्राउंड रियलिटी पता होना, एक होता है मार्केट के अंदर कंपटीशन, तो हर एक फील्ड के अंदर कंपटीशन है, लेकिन जहां कंपटीशन के साथ प्रॉफिटेबिलिटी है वहाँ काम करने में फ़ायदा है, क्योंकि कंपटीशन से जब आप बाहर निकल के आएंगे ना या अपना कुछ इस्टेब्लिश करेंगे तो वहाँ आपके पास प्रॉफिट आएगा। लेकिन कोई बहुत ज़्यादा कंपिटिटिव बिजनेस है, वहाँ प्रॉफिट भी नहीं है। तो उस कंडीशन के अंदर कंपटीशन आप बीट बिगड़ गए तब भी क्या है कि आप चलने तो लग जाओगे, बिजनेस तो आना शुरू हो जाएगा, बिजनेस होगा लेकिन प्रॉफिट नहीं आएगा। अब बिना प्रॉफिट के कब तक बिजनेस लेके चलोगे, राइट। जैसे होलसेल एक बिजनेस मॉडल का एग्जांपल लेता हूँ, तो होलसेल का जो प्रॉफिट है वो दो से तीन परसेंट है। उसके अगेंस्ट होलसेल मेडिसिन की मैं बात करूं तो उसके अंदर इन्वेस्टमेंट कितना है, मिनिमम इन्वेस्टमेंट कम से कम ट्वेंटी लाख रुपये, अगर ठीक ठाक सा होलसेल करने की बात करें तो ठीक है, ट्वेंटी लाख ट्वेंटी लाख के बाद इन्वेस्टमेंट कंटिन्यूअस बढ़ते जाना है, राइट। तो आप इसमें सेव कितना कर रहे हैं, दो से तीन परसेंट सेव कर पा रहे हैं। अगर यही ट्वेंटी लाख आप किसी और बिजनेस में डालते हैं जहां एटलीस्ट दस परसेंट तो अर्न कर ही सकते हैं आप, तो वो दस परसेंट वाला ज़्यादा अच्छा बिजनेस मॉडल होगा एज कंपेयर टू जो आप होलसेल करने जा रहे हैं। अगर आप बिजनेस को पॉइंट ऑफ व्यू सोचेंगे, आप इमोशन सोचेंगे कि नहीं मैं हेल्थ में काम करने जाऊँ, हेल्थ का बहुत अच्छा स्कोप है, दूसरा का स्कोप नहीं है, कभी बंद बंद हो सकता है, वो एक अलग मैटर है, उसमें बहुत सारे फैक्टर <laughs> इन्वॉल्व हैं, राइट। तो अपने पैशन को फॉलो करने के लिए फ्रेंड पहले आप ग्राउंड रियलिटी को समझिए, ठीक है। आप पैशन के पीछे सिर्फ भागना मत शुरू करिए, पहले आप उसको समझिए अच्छे तरीके से और उसके चैलेंजेस को समझिए। चैलेंज को समझने के बाद उसको चीज़ों को बिजनेस एनालाइज करिए, कितना प्रॉफिट आएगा और कितने दिनों के बाद आएगा और वो प्रॉफिट कैसेबल होगा कि नहीं, ये भी एक पॉइंट है। जैसे होलसेल के बिजनेस में प्रॉफिट तो आएगा दो तीन परसेंट का, वो कैसेबल प्रॉफिट नहीं होगा, राइट। आएगा लग जाएगा, आएगा लग जाएगा, मतलब आपका बिजनेस धीरे धीरे करके बड़ा हो जाएगा। वहां से आप पैसा चाहोगे निकाल के कुछ और काम कर लो, नहीं कर सकते। एक पीरियड तीन चार साल पाँच साल जब तक आपका पीरियड नहीं बीत जाता तब तक शायद वहाँ से एक भी रुपया आप नहीं निकाल पाएंगे, क्योंकि होलसेल एक ऐसा बिजनेस मॉडल है जिसके अंदर क्या होता है, डे बाय डे जितना बढ़ता जाता है उतने ही पैसे की डिमांड बढ़ती जाती है, क्योंकि ज़्यादा जगह बेच रहे हो, अभी आपको और ज़्यादा पैसा डालना पड़ेगा ताकि माल खरीद के लेके आओगे, उधारी में बेच पाओगे। तो ये मेरा कहने का मतलब यही है, समझाने का मतलब इस वीडियो के अंदर फ्रेंड, कि आप अगर Pharma Startup करने जा रहे हैं, आपके पास बजट कम है, तो आप बहुत सारी फ्रेंचाइजी कंपनी है उसके साथ में काम कर सकते हैं। Pharma Startup मार्केटिंग कंपनी की अगर मैं बात करूँ, या फिर आप मुझसे बहुत सारी कंपनीज के साथ टाई अप कर सकते हैं मेरे थ्रू, क्योंकि मैं बहुत सारे Startup को गाइड करते हैं जो लिमिटेड एरिया में चार पाँच एरिया में काम कर रहे हो। तो आप उनके साथ जुड़ जाइए, उन्हीं कंपनी के साथ आपको स्ट्रेटजी भी शेयर करने को मौका मिलेगा और उन्हीं से प्रोडक्ट ले लीजिए। आप एक Startup की तरह नाम हो जाएगा, एक बिजनेस पार्टनर की तरह आप एक कुल मिला के काम कर सकते हैं, राइट। अगर आप अच्छे तरीके से मार्केट के अंदर काम कर पाते हैं, बिजनेस को जनरेट कर पाते हैं, तो उस ब्रांड को काम करते करते आप अपनी खुद की कंपनी को स्टेब्लिश कर सकते हैं और यस अपने ब्रांड को सेल कर सकते हैं। लेकिन कम इन्वेस्टमेंट करके आप रिस्क लेके चीज़ों को देख सकते हैं, राइट। हाँ, फ्रेंचाइजी में क्या होता है, बहुत सारे चैलेंज ये होते हैं फ्रेंचाइजी में, जो फ्रेंचाइजी कंपनी आपकी बात नहीं सुनती है, राइट। क्यों नहीं सुनती? वो ऑल इंडिया लेवल पे काम करे, आप बोलोगे मुझे लो एमआरपी प्रोडक्ट चाहिए, नहीं हो सकता।
लेकिन जब आप इस टाइप से टाई अप करते हैं किसी स्टार्टअप के साथ में, तो आप अपने सजेशन शेयर कर सकते हो, क्योंकि वो भी स्टार्टअप है, दो चार हेडक्वार्टर पे ही काम कर रहा है, तो आप उसके साथ अपनी बातों को शेयर कर सकते हैं, अपने जो स्कोप है, जो विजन आप देखते हैं वो चीज़ कंपनी के साथ डिस्कस कर सकते हैं और वहाँ से चीज़ों को प्रोडक्ट बना सकते हैं, मैन्युफैक्चरिंग करा सकते हैं और लेके वर्क कर सकते हैं। प्रोडक्ट आपको दस डब्बा चाहिए, उस बंदे को अपनी चीज़ कन्विंस करके कि यार ऐसा ऐसा प्रोडक्ट बना लो, हम बेच लेंगे, तो आप उसको मैन्युफैक्चर करा के अपने पास मंगा के सेल कर सकते हैं। पैसा दूसरे बंदे को लगा जिसने स्टार्टअप किया है, लेकिन आपके जो आइडिया है उसमें उसको दम लगा, इसने उसमें पैसा इन्वेस्ट कर दिया, राइट, और दम इन्वेस्ट कर दिया, आप अच्छा सेल कर गए तो अच्छी बात है, नहीं तो वो अगर उसको लगा तो वो अच्छा सेल कर जाएगा, या दोनों लोग अच्छा सेल कर सकते हैं, राइट। इसमें आपका पैसा नहीं लगेगा, बट आप जो चीज़ चाहते हैं वो आपको मिल जाएगा और आप उसको रियल में सेल करके देख पाएंगे, राइट। तो इस टाइप की चीज़ें फ्रेंड आप ध्यान रखिए। जब भी आप मतलब स्टार्टअप करने जा रहे हैं, जो आपके भी मन क्या है एनालिसिस कर लीजिए, जो चैलेंजेस है उसको नोट डाउन कर लीजिए, प्रॉफिटेबिलिटी को नोट कर लीजिए, सस्टेनेबिलिटी को नोट कर लीजिए, फ्यूचर स्कोप के बारे में नोट कर लीजिए। ये चार पांच चीज़ें हैं जिसको बहुत अच्छे तरीके से नोट करके एनालाइज करके तभी फील्ड के अंदर आइए। मेरा ये आपसे रिक्वेस्ट रहेगा, ठीक है। आई होप आपको वीडियो समझ में आया होगा, चीज़ें समझ में आई होंगी, अच्छी लगी होंगी। For the more detail in depth knowledge आप मेरे साथ Consultation call बुक करके बात कर सकते हैं। इस साल का फ़ी एट हंड्रेड रुपीज़ है। डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे दे रहा हूँ, मतलब मोबाइल नंबर पे यूपीआई पेमेंट के थ्रू आप पे करके स्क्रीनशॉट भेज के बुक करके बात कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में भी डिटेल इसका दे दूंगा मोबाइल नंबर, ठीक है। चलो आपको मिलता हूँ ऐसे किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में नेक्स्ट टाइम। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा, और वीडियो अच्छा लगा हो, समझ में आया हो, आपको कुछ मोटिवेशन मिला हो तो मुझे भी मोटिवेट करने के लिए एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। मिलता हूँ ऐसे किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में नेक्स्ट टाइम। बाय।